नमस्कार, Khabar HP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश से जुड़ी आज की ताजा तरीन खबरों पर, लेकिन उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए। साथ ही हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन जरूर करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं हिमाचल से जुड़ी हुई खबरों को जानने का सिलसिला। महिलाओं के लिए नौकरी का मौका, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं की भर्ती। जी जो महिलाएं नौकरी की तलाश कर रही है उनके लिए अच्छी खबर लेकर के आए हैं। बाल विकास परियोजना पंचरुखी के अंतर्गत आंगनबाड़ी केंद्र चकवन, पंचायत अंद्रेटा व टिक्कर पंचायत टिक्कर में एक एक पद आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का तथा आंगनबाड़ी केंद्र अम्बोटू, पंचायत कैलाशपुर, सरोवर टू, पंचायत पड़ियारखर, समरियाल पंचायत चंद्रोपा व मठ पंचायत सुगल में एक एक पद आंगनबाड़ी सहायिका के रिक्त पदों को भरने हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। वहीं आपको बता दें कि इंटरव्यू की तिथि तेईस मार्च दो हज़ार तेईस निर्धारित की गई है। सिंकुला टनल के लिए सत्रह सौ करोड़ रुपये जारी, बीआरओ करेगा सबसे अधिक ऊंचाई पर निर्माण। ये दुनिया की सबसे अधिक ऊंचाई पर बनने वाले सिंकुला टनल के लिए एक हज़ार सात सौ करोड़ रुपये की राशि जारी हो चुकी है। यह राशि भारत सरकार ने जारी की है। वहीं समुद्र तल से सोलह हज़ार पाँच सौ अस्सी फीट की ऊंचाई पर सिंकुला दर्रे पर टनल का निर्माण होगा। इस टनल की लंबाई चार दशमलव एक किलोमीटर होगी। वहीं यह टनल सामरिक दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है। इस टनल के जरिए पाकिस्तान और चीन सीमा तक भारतीय जवानों की पहुंच आसान हो जाएगी। एचपीएसएससी को भंग करने पर जयराम ठाकुर का सवाल, सीएम सुक्खू बताएं कैसे पूरी होगी लंबित भर्ती प्रक्रिया। जी हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने मंगलवार को हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग को भंग करने का फैसला लिया। वहीं मंगलवार शाम इस बाबत अधिसूचना जारी कर दी गई। इस पर नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश के युवाओं का भविष्य अधर में लटका नजर आ रहा है। वहीं सरकार को स्पष्ट करना चाहिए कि भर्ती प्रक्रिया कैसे पूरी होगी। शिमला में बिजली गिरने से हुआ जोरदार धमाका, टल गया बड़ा हादसा, वीडियो वायरल। जी हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में मंगलवार को जमकर ओलावृष्टि हुई। इस दौरान शिमला के संजौली कॉलेज के नजदीक बिजली गिरने से जोरदार धमाका हुआ। वहीं कुछ कॉलेज के छात्रों ने बिजली गिरने की इस घटना को अपने मोबाइल कैमरे में कैद भी कर लिया। हालांकि राहत की बात यह रही कि बिजली गिरने के वक्त आसपास कोई मौजूद नहीं था। वहीं धमाका इतना जोरदार था कि अगर इसके आसपास कोई होता तो बड़ा हादसा हो सकता था। धनीराम शांडिल बोले, प्रदेश में स्थापित किए जा रहे ग्यारह मातृ शिशु संस्थान। जे स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर कर्नल धनीराम शांडिल ने कहा कि प्रदेश में ग्यारह मातृ एवं शिशु संस्थान स्थापित किए जा रहे हैं। उसमें पांच संस्थान खोले जा चुके हैं और छह का निर्माण कार्य जारी है। वहीं इन संस्थानों में महिलाओं और नवजात बच्चों को बेहतर सुविधाएं मिलेगी। उन्होंने बुधवार को कसौली में एक सामाजिक कार्यक्रम के दौरान कहा कि प्रदेश सरकार राज्य के समग्र विकास के लिए कार्य कर रही है।
धर्मशाला में 19 और 20 अप्रैल को होगी जी ट्वेंटी की बैठक, दुनिया भर से आएंगे 70 प्रतिनिधि। जी हाँ, जी ट्वेंटी की महत्वपूर्ण बैठक धर्मशाला में 19 और 20 अप्रैल को होगी। विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग, इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड और नवाचार से जुड़ी इस बैठक में भारत सहित दुनिया भर से करीब 70 प्रतिनिधि भाग लेंगे। वहीं विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव I F S L Ramesh Babu ने बुधवार को उपायुक्त कार्यालय कांगड़ा में बैठक कर तैयारियों की समीक्षा की। एल रमेश बाबू ने कहा कि समूचे भारत के लिए यह गौरव का विषय है कि दिसंबर 2022 से जी ट्वेंटी देशों की अध्यक्षता करने की जिम्मेदारी भारत को मिली है। वहीं भारत की अध्यक्षता में देश भर में जी ट्वेंटी की 200 से अधिक बैठकों का आयोजन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि धर्मशाला में होने वाली इस बैठक में दुनिया भर से आने वाले करीब 70 प्रतिनिधियों को हिमाचल प्रदेश की पहचान से जुड़े प्रतीकों से अवगत करवाया जाएगा। भूस्खलन के पूर्वानुमान की मिलेगी सटीक जानकारी, आईआईटी मंडी के वैज्ञानिकों ने बनाया एआई एल्गोरिथम। जी अब भूस्खलन के पूर्वानुमान की अधिक सटीक जानकारी मिल पाएगी। इससे भूगर्भीय आपदा और प्राकृतिक आपदाओं का सटीक अनुमान लगाया जाएगा और कम नुकसान होगा। इसके लिए आईआईटी मंडी के वैज्ञानिकों की ओर से एआई एल्गोरिथम की तकनीकी को विकसित किया गया है। मंडी में 24 और 25 फरवरी को होंगे गार्ड और सुपरवाइजर पदों के लिए साक्षात्कार। जे सिक्योरिटी गार्ड और सुपरवाइजर के 100 पदों को भरने के लिए मंडी के विभिन्न रोजगार कार्यालयों में साक्षात्कार होंगे। वहीं क्षेत्रीय रोजगार अधिकारी मंडी अक्षय कुमार ने बताया कि साक्षात्कार 24 फरवरी को उप रोजगार कार्यालय पधर और 25 फरवरी को उप रोजगार कार्यालय नेरचौक में सुबह साढ़े दस बजे से तीन बजे तक होंगे। वहीं आपको बता दें कि इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता दसवीं पास, कद एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, वजन छप्पन से नब्बे किलोग्राम और आयु इक्कीस वर्ष से सैंतीस वर्ष के बीच होनी चाहिए। वहीं इच्छुक उम्मीदवार निर्धारित तिथियों को अपने मूल प्रमाण पत्रों के साथ साक्षात्कार में हिस्सा ले सकते हैं। अब डिपुओं में लोगों को आंखें स्कैन कर मिलेगा सस्ता राशन, टेंडर फाइनल। जो हिमाचल प्रदेश के राशन कार्ड उपभोक्ताओं को अब आंखें स्कैन कर डिपो में सस्ता राशन मिलेगा। वहीं खाद्य आपूर्ति निगम ने इसका टेंडर फाइनल कर दिया है। वहीं तमिलनाडु की कंपनी को यह काम दिया गया है। योजना लागू करने के लिए खाद्य नागरिक एवं उपभोक्ता मामले विभाग एनआईसी राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के साथ सॉफ्टवेयर को लेकर संपर्क कर रहा है। वहीं विभाग का मानना है कि इस योजना को लागू होने से सस्ते राशन के फर्जीवाड़े पर अंकुश लगेगा। वहीं पॉस मशीनों में अंगुली लगाने का झंझट भी खत्म हो जाएगा। लाहौल के सिस्सू में बनाया जाएगा क्रिकेट स्टेडियम, रवि ठाकुर ने केंद्रीय मंत्री अनुराग से की चर्चा। जे लाहौल स्पीति के सिस्सू में विश्व का सबसे ऊंचा क्रिकेट स्टेडियम बनेगा। वहीं विधायक रवि ठाकुर ने दिल्ली में खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर से मिलकर लाहौल में साहसिक खेलों को बढ़ावा देने को लेकर चर्चा की। इस दौरान लाहौल से के सिस्सू में क्रिकेट स्टेडियम निर्माण के साथ आइस हॉकी रिंग का निर्माण, रोपवे, स्की लिफ्ट, हेलीपोर्ट के निर्माण पर विस्तार से बात की गई। वहीं आपको बता दें कि अनुराग ने कहा कि उपरोक्त गतिविधियों को लेकर हिमाचल सरकार से प्रस्ताव मिलते ही वह जल्द ही अधिकारियों के एक दल को लाहौल स्पीति भेजेंगे और सिस्सू में प्रस्तावित क्रिकेट स्टेडियम के निर्माण को लेकर रूपरेखा तैयार की जाएगी।
जेबीटी बैच वाइज भर्ती के लिए इंटरव्यू 9 व 10 मार्च को। जी हाँ, जेबीटी वालों के लिए एक अच्छी खबर लेकर के आए हैं, उस पर बात करेंगे। वहीं हिमाचल प्रदेश के जिला हमीरपुर में जेबीटी के 41 खाली पद बैच वाइज भर्ती के माध्यम से भरे जाएंगे। इनके लिए 9 और 10 मार्च को प्रारंभिक शिक्षा उपनिदेशक कार्यालय हमीरपुर में साक्षात्कार लिए जाएंगे। सीमेंट विवाद सुलझाने में अहम भूमिका निभाने वाले पंकज राय होंगे विशेष सचिव शिक्षा आबिद हुसैन को डीसी बिलासपुर का जिम्मा। जी हिमाचल की सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार ने बुधवार को दो आईएएस अधिकारियों का तबादला किया है। दो महीने से अधिक समय तक चले सीमेंट विवाद को सुलझाने में बड़ी भूमिका निभाने वाले बिलासपुर के डीसी पंकज राय को सरकार ने शिक्षा विभाग के विशेष सचिव की जिम्मेदारी दी है। इसके अलावा उन्होंने प्लानिंग डिपार्टमेंट में भी स्पेशल सेक्रेटरी बनाया गया है। वे इस पद का अतिरिक्त कार्यभार संभालेंगे। इस संदर्भ में जारी अधिसूचना में कहा गया है कि प्लानिंग विभाग के स्पेशल सेक्रेटरी होने के नाते वे सरकार के फ्लैगशिप कार्यक्रमों की निगरानी भी करेंगी। पांच बेटियों ने दिया पिता की अर्थी को कंधा, दी मुख अग्नि। जे बेटा ही पिता की चिता को मुख अग्नि देता है, यह बात अब गुजरे जमाने की हो चुकी है। वहीं बुधवार को पांच बेटियों ने बेटे के फर्ज निभाते हुए पिता का अंतिम संस्कार किया। वहीं बेटियों पिता की अंतिम यात्रा में शमशान घाट तक साथ गई और अर्थी को कंधा दिया। यहाँ रीति रिवाज के साथ पिता की चिता को मुख अग्नि भी दी। चलिए वही चलते हैं आज की आखिरी खबर। हिमाचल में दो दिन मौसम साफ, 25 फरवरी से बारिश बर्फबारी की संभावना। जी हिमाचल प्रदेश में दो दिन मौसम साफ रहने के आसार हैं। वहीं राजधानी शिमला व अन्य भागों में आज धूप खिलने के साथ हल्के बादल भी छाए हुए हैं। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश में 24 फरवरी तक मौसम शुष्क बना रहने के आसार हैं, जबकि 25 और 26 फरवरी को कई भागों में बारिश बर्फबारी की संभावना है। दोस्तों, आज की शानदार खबरों का सिलसिला ही समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best, जय हिंद, जय हिमाचल।